हलो एव्रिवन वोप यूप यूप यूटूब चैनल लर्नु स्मार्ट दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले उन बच्चों को सुबकामनाई जिनका IBPS PO और कलर्क में फाइनल सेलेक्शन हुआ है और जिनका सेलेक्शन नहीं हो पाया है तो मालूम होना चाहिए कि SBI ने PO के लिए 2000 प्लस वेकेंसी एनाउस किये है जो कि इंडिया में बैंकिंग सेक्टर में सबसे बहतर जौब मानी जाती है SBI के after RBI तो जिनका सेलेक्शन नहीं हुआ है वो फिर से महनत करने स्टार्ट करें ठीके और जो बिगनिंग करने चाहरे हैं जो फ्रेशर है वो लोग भी पूरी महनत के साथ SBI PO के लिए स्टार्ट कर सकते हैं चले अब स्टार्ट करते हैं मास की वीडियो को तो आज का जो वीडियो है मास 3rd week 2019 का वीकली वीडियो सीरीज का ही पाट है इस वीकली वीडियो सीरीज में मैंने 3 वीडियो अप्लोड किया हुय है पहला वीडियो के अगर हम बात करें तो उसमें किया था Important Updations Related to National and International आज के Weekly Video Series में हम लोग 4th पार्ट को कवर करने जाएंगे जिसके Important Topic होंगे Defense, Science and Technology और Sport ठीक है तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम कवर करते हैं Defense का पार्ट तो सबसे पहला Important था माज 3rd week 2019 का पूरे week का कि जो Millity Exercise है हमारी Various Countries के साथ स्टार्ट होती है वो दो Millity Exercise होई इस week में पहला Millity Exercise है F Index F का मीनिंग अफ्रीका और Index का मीनिंग है इंडिया तो ये जो F Index Millity Exercise है कंड़क्ट हुई पुने महाराष्टरा में बिट्वीन अफ्रीका और इंडिया कुष्ण इस तरीके से आता है कि Which Millity Exercise recently conducted between अफ्रीका और इंडिया और आपको Various Option दिये होंगे अब हम बात करते हैं Second Millity Exercise के तो Second Millity Exercise हुई बिट्वीन स्रीलंका और इंडिया और Exercise का जो Title Name था दोस्तों वो था मित्रसक्ते इसका जो location था वो स्री लंका दो चीजें हैं यहाँ पर याद करने के लिए एक होता है military exercise मैत्री जो हमारा जापान के साथ होता है और यहाँ पर है मित्र सक्ती जो स्री लंका के साथ है तो location इसका स्री लंका था और अफ इंडेक्स का जो location था वो पुने महाराष्टा था अगर हम बात करने जाएं स्री लंका की दोस्तों तो स्री लंका में कई बार पूछा जा रहा है कि which is the capital of स्री लंका तो स्री लंका का जो earlier capital था वो था कोलंबो वो अब स्री लंका का largest city है वो स्री लंका की capital नहीं है और स्री लंका की इस समय जो capital है that is the जै वर्धनी कोटी पुरम और currency आप जानती है currency उसकी रुपिया ठीक है अब हम बात करने जा रहे हैं इंडियन सिपगार्ड की तो हमारा जो INS खंडेरी है second submarine इसने अभी विजिट किया है और currency है फ्रांस की यूरू और जिस कंट्री को विजिट किया है इंडोनेशिया को तो अगर हम इंडोनेशिया की बात करें तो इसका capital है जाकार्टा और currency है रुपिया है तो यह याद रखेगा INS खंडेरी second submarine visited Indonesian cost guard ठीक है अब हम बात करते हैं इस थर्ड वीक में science and technology से ज़्यादा कोई अबडेशन नहीं था defense से ही mostly अबडेशन था अब अगर sport की बात करें दोस्तों तो sport में सबसे पहला अबडेशन है Asian Youth Championship 2019 का जो कि Hong Kong में अभी conduct हुई इसमें अगर हम medals की बात करने जाएं तो टॉप किया चाइना ने और इंडिया ने total जो इसमें medal पाए वो 26 इन 26 medals में 8 gold medal थे 9 silver medal थे और 9 bronze थे तो याद रखेगा 899 तो second position रही इंडिया की Asian Youth Championship जिसको होस्ट करने वाली country थी Hong Kong अब हम बात करने जा रहे हैं Special Olympic Summer Games की तो याद रखेगा Special Olympic Summer Games 2019 Organized by the Abudhabi UAE तो UAE अगर हम बात करने जा United Arab Emirates तो इसकी capital है Abudhabi और currency कई बार हमने डिसकस किया है दिरम और इसमें total medals जो इंडिया ने secure किये वो है total 368 368 में 85 gold medal 154 silver और 129 bronze ठीके तो याद रखेगा कि इंडिया ने total Special Olympic Summer Games 2019 में जो अभूधाभी में उस्ट हुए उसमें total 368 medal विन किये ठीके अब another party के और move करते हैं another part जो है वो important है Under 17 Women's Football World Cup का और ये Women's Football World Cup है Under 17 category का ये होगा 2020 में और इसको host करने वाली जो country होगी इंडिया यो दोस्तों बड़ा important update है कि Under 17 का जो Women's Football World Cup है will going to conduct in India in 2020 तो 2020 में अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो Olympic Games भी है जो Japan में होने वाले हैं Tokyo Japan में अभी जो recent event होने जा रहा है वो है cricket World Cup 2019 तो जो cricket World Cup होस्ट करने जाएगा दोस्तों वो करने जाएगा England याद रखेगा इंडिया नहीं 2019 किर्केट World Cup will going to host England और अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो जो किर्केट World Cup 2023 होगा that will going to host by the इंडिया ठीक है बट अभी जो 2020 में Under 17 Women's जो Football World Cup है वो होस्ट करने जाएगा इंडिया ठीक है अब अगर हम बात करने जाएं तो second जो person in news रहे sport में होएं कविंदर सिंग बिस्ट तो कविंदर सिंग बिस्ट विन गोल्ड मेडल इन बॉक्सिंग एक चैंपियन से भी टूनामेंट जो चल रहा था 38 गीबी बॉक्सिंग टूनामेंट इन फिनलेंट ठीक है अब लास्ट पार्ट के ओर हम मूब करते हैं तो आपको मालूम हो कि जो साउथ अफरीका के famous sport person किर्केट से जुड़ हुए जेपी डमी उन्होंने retirement announcement कर दिया है so जेपी डमी announced retirement after world cup from ODI cricket ठीक है तो ये पूछ सकता है कि which famous south african player announced the retirement from the international ODI games तो याद रखेगा जेपी डमी इससे पहले अगर हम बात करें तो AB de Villiers भी announcement कर चुके हैं वो भी south africa से हैं तो ये दोनों candidate का नाम याद रखेगा जेपी डमी and AB de Villiers both announced retirement from the ODI cricket after the world cup और world cup के भी हमने बात की 2019 का जो cricket world cup होने जाएगा वो England में host होने जाएगा next point है आपका केटी एरफान से वो first Indian athlete है जिन्होंने qualify किया है Olympic के लिए और ये जो Olympic game होने जाएगे Tokyo Japan में 2020 में तो Tokyo जो capital है Japan की और अगर हम currency की बात करें तो currency जानते हैं आप इसकी जो currency that is the yen तो ये था important part दोस्तो March 3rd week 2019 का Defense, Science and Technology और Sports से related अब next video series में हम लोग cover करने जाएगे जो last week होगा fourth week March 2019 का part वीडियो देखनी के लिए thank you जिन लोगों को ये वीडियो पशंद आया है तो please कृपया चैनल को subscribe किजियो और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ब्याब सियर का सकती है thank you so much